हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Chalo film sune में। आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं एक बहुत ही अच्छी heist movie the technicians को। तो let's roll up the intro और Chalo film sune. तो कहानी शुरू होती है ली नाम के एक बहुत ही अच्छे चोर से, जो कि एक म्यूजियम में जाकर एक आर्टिफैक्ट की चोरी कर रहा होता है, पर तभी वहाँ पर गार्ड्स को पता चल जाता है तो उसे घड़ी घड़ी में वहाँ से भागना पड़ता है। अब जब वो वापस से अपने दोस्त किम के पास आता है तब तक वो आर्टिफैक्ट टूट चुका होता है। पर इसके बाद ली बिल्कुल वैसा ही दिखने वाला एक दूसरा आर्टिफैक्ट बनाता है और उसे ले जा कर के एक ऐसे आदमी के पास देता है जो कि ऑक्शन करवाता है। वो आदमी इसे देखते ही बता देता है कि ये नकली है, पर अब यहाँ पर ली उसे धमकी देता है कि कुछ वक्त पहले भी उसने एक नकली सामान को असली बता करके बेचा था और अगर वो उसकी बात नहीं मानता है तो ली ये बातें सबको बता देगा। पर अगर वो इसकी बात मान लेता है तो ये आर्टिफैक्ट फाइव लाख डॉलर्स में सेल होगा, जिसमें से वन लाख डॉलर वो ऑक्शन करवाने वाला रख सकता है। और अब वो आदमी इसके लिए मान जाता है और ली चाहता है कि ये आर्टिफैक्ट चो नाम का एक क्रिमिनल खरीदे, क्योंकि उसे पता होता है कि चो को ऐसी चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। और नेक्स्ट सीन में हम चो को देखते हैं जिसने कि वो आर्टिफैक्ट खरीद भी लिया होता है और यहाँ पर वो बहुत सारे दूसरे चोर को ढूंढ रहा होता है, क्योंकि उसे एक वॉल्ट को खोलने के लिए एक चोर की ज़रूरत है। पर उसे अभी तक कोई भी ऐसा इंसान नहीं मिला होता है जो उसके काम को पूरा कर सके। और अब नेक्स्ट सीन में हम किम को देखते हैं जो कि यहाँ से जंग नाम के एक हैकर के पास में जाता है और वहाँ पर उससे डील करता है। यहाँ पर ली ने एक चोरी का प्लान बनाया था जिसके लिए उन्हें जंग की ज़रूरत थी। जंग के बारे में यहाँ पर एक और बात होती है कि वो अपने धोखा देने के लिए फेमस होता है। उसने कुछ वक्त पहले ही किसी को धोखा दिया था और उसे जेल में भिजवा दिया था, पर इसके बाद भी ली उसके साथ काम करना चाहता है और अब यहाँ से वो एक ज्वेलरी शॉप को चोरी करने की प्लानिंग करने लगता है। इसी प्लानिंग के लिए वो एक लड़की से मिलने जाता है जो कि एग्जीबिशन को ऑर्गेनाइज करवाती है। यहाँ पर ली ने भी ग्रेजुएशन विजुअल आर्ट से ही किया होता है तो वो एक काफ़ी अच्छा आर्टिस्ट होता है। अब यहाँ पर वो बोलता है कि वो उसकी एग्जीबिशन में वन मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा। उस लड़की को पैसों की बहुत ज़रूरत होती है तो वो उसकी इन्वेस्टमेंट को एक्सेप्ट कर लेती है। और फिर ऐसे ही ये दोनों साथ में एक दिन बैठ कर के बात कर रहे थे कि तभी ली उससे बोलता है कि उसे गारंटी के लिए उसका नेकलेस चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा महंगा लग रहा था और ये उस लड़की को उसकी माँ ने दिया था। अब ली उसे लेकर के एक ज्वेलरी शॉप में जाता है जहाँ पर वो चुपके से एक ब्रीफ केस वहीं पर रख देता है। यहाँ पर उसे सही प्राइस पता नहीं चलता है तो वो लोग इस शॉप से निकल करके एक दूसरी शॉप में जाते हैं। ये वही शॉप होती है जहाँ पर इन्हें चोरी करनी है। यहाँ पर वो नेकलेस काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है तो वो लोग उन्हें एक रूम में लेकर के जाते हैं। इसी वीआईपी रूम में ली आना चाहता था क्योंकि यहाँ पर सामने वही वॉल्ट होता है जिसमें सारे डायमंड रखे होते हैं। ली यहाँ पर कैमरा और उसी वॉल्ट को ध्यान से देखता है और फिर ये लोग वहाँ से निकल आते हैं। और अब नेक्स्ट सीन में इनकी चोरी का दिन आ जाता है, जहाँ पर जंग ने उसी ज्वेलरी शॉप के सभी कैमरास को हैक कर लिया था और अब यहाँ पर वो लोग सामने वाली शॉप में एक बॉम्ब ब्लास्ट करते हैं। ये बॉम्ब उसी ब्रीफकेस में होता है जिसे कि कुछ दिन पहले ही ली खुद ही रख करके गया होता है। इस बॉम्ब ब्लास्ट की वजह से सारी पुलिस का ध्यान उसी शॉप पर चला जाता है और अब यहाँ पर ली और किम आसानी से दूसरी शॉप के अंदर चले जाते हैं। यहाँ पर वो लोग उसी वॉल्ट के पास में पहुँच जाते हैं और अब यहाँ पर ली उस वॉल्ट को ओपन करना शुरू करता है, पर उसे काफ़ी ज़्यादा वक्त लग रहा था और पुलिस को उसके ड्रिलिंग की आवाज़ सुनाई दे रही थी और पुलिस उधर ही चेक करने के लिए आ रही थी। और ये पता चलते ही किम वहाँ से बाहर निकल करके जाता है और एक कार के कांच को तोड़ देता है, जिसकी वजह से कार का अलार्म बजने लगता है और पुलिस का ध्यान दूसरी तरफ को चला जाता है। और इसी वक्त में ली उस वॉल्ट को ओपन करके उसमें से सारे डायमंड निकाल करके वहाँ से निकल आता है और अब ये लोग सेफली यहाँ से चले जाते हैं। पर ये शॉप होती है क्रिमिनल चो की। जब चो को पता चलता है कि उसकी शॉप में किसी ने चोरी कर ली है तो वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो जाता है और अब वो इन्हीं चोरों से अपने काम को करवाना चाहता है। अपने सोर्सेज की मदद से वो जल्दी ही ली और उसकी टीम को पकड़ लेता है और यहाँ पर उनकी काफ़ी पिटाई होती है और इसके बाद वो उन्हें कहता है कि वो उनके लिए काम करे, पर ली उन्हें साफ-साफ मना कर देता है क्योंकि ली कभी भी किसी के अंडर काम नहीं करता है। तो वो लोग उसे एक जगह पे बंद कर देते हैं ताकि वो अपने इरादे को बदल ले। पर जब इतना करने के बाद भी ली अपना इरादा नहीं बदलता है तो चो उसे डराने के लिए उसी लड़की की फ़ोटो दिखाता है और दूसरे मेंबर्स को डराने के लिए भी उनके भी रिश्तेदारों की फ़ोटोज़ दिखाता है और कहीं चो उनके रिश्तेदारों को हर्ट ना कर दे इसीलिए वो सब मान जाते हैं। और इस चोरी के बदले में उन्हें चोरी किए हुए सामान से 5% मिलेगा और जो भी हीरे उन्होंने चुराए हैं उसे भी वो रख सकते हैं। दूसरी तरफ यहाँ पर कॉप जो कि ज्वेलरी शॉप की चोरी की इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे वो लोग कैमरा में ली को देख लेते हैं और उन्हें पता चल जाता है कि इसके पीछे ली का हाथ है और अब यहाँ से वो ली के ऊपर नजर रखते हैं। नेक्स्ट सीन में चो उन्हें बताता है कि उन्हें कस्टम से चोरी करनी है और जो पैसे उन्हें चोरी करने हैं वो 150 मिलियन है। ये पैसे कुछ ही वक्त में वहाँ से मूव होने वाले हैं और उससे पहले उन्हें चोरी करनी पड़ेगी। यहाँ पर वो चोरी करने के लिए उन्हें बहुत सारे ब्लूप्रिंट, नकली आईडी कार्ड और वैसा ही दूसरा वॉल्ट ला करके देते हैं जैसा कि वहाँ पर ली को मिलने वाला है। पर अब यहाँ पर ली बोलता है कि अगर वो लोग चोरी कर भी ले तो भी एग्जिट से निकलना मुश्किल होगा। तो अब यहाँ पर चो उसे बताता है कि उसने यहाँ से बाहर एक छोटी सी पेपर फैक्ट्री ओपन की है जहाँ पर कूपन्स प्रिंट किए जाते हैं और वो इन कूपन्स को अक्सर इंपोर्ट एक्सपोर्ट के थ्रू मंगाता रहता है। तो दो हफ्ते बाद भी ऐसे ही 33 मिलियन के कूपन कस्टम में पहुंच जाएंगे और वो इसी के हेल्प के थ्रू अपने सारे रियल वाले पैसे कस्टम से पास कराएंगे। वो पैसों में ऊपर ऊपर कूपन्स को रख देंगे, जिससे कि चेक करने वालों को यही लगेगा कि ये भी कूपन ही है, जबकि रियल में अंदर असली नोट होंगे। इसके बाद रात में चो यहाँ पर जंग को बुलाता है और उसे पता होता है कि जंग धोखेबाज है, तो वो उसे एक नई डील ऑफर करता है कि वो पूरे टाइम ली के ऊपर नज़र रखे और बदले में वो उसे और पैसे देगा। जंग इसके लिए तुरंत ही मान जाता है और अब यहाँ से वो ली और किम की बातों के ऊपर नज़र रखने लगता है। दूसरी तरफ कॉप ली को पूछताछ के लिए पकड़ लेते हैं, पर उन्हें ली के अगेंस्ट ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है कि वो उसे अरेस्ट कर सके और इसीलिए उन्हें ना चाहते हुए भी उसे छोड़ना पड़ता है। और अब नेक्स्ट सीन में हम ली को एक होटल रूम में देखते हैं, जहाँ पर पुलिस को ये पता चल जाता है कि उस होटल में उससे मिलने के लिए चो आ रहा है। तो पुलिस वहाँ पर जल्दी से पहुँच रही होती है और ये पता चलते ही चो जल्दी से ली के साथ वहाँ से सारा सामान हटा करके निकल जाता है। अब जब वहाँ पर कॉप आते हैं तो पहले तो उन्हें कुछ भी नहीं मिलता है कि तभी उन्हें एक ऐसा रूम मिलता है जहाँ पर फ़ोटोज़ ही फ़ोटोज़ लगी होती हैं और यहीं पर उन्हें पता चल जाता है कि ये लोग अगली चोरी कस्टम में करने वाले हैं। अब नेक्स्ट सीन में यहाँ पर किम वाटर इंस्पेक्शन के बहाने से उसी कस्टम के अंदर घुस जाता है और वहाँ पर एक जगह पर बॉम्ब रख देता है। जैसा कि उन्होंने अपनी पहली चोरी में किया था कि वो लोग दूसरी जगह पर दिखाकर कहीं और चोरी करते हैं, सेम वैसा ही वो लोग यहाँ भी करने वाले थे। जंग भी यहाँ पर सारे अलार्म्स को हैक कर लेता है और अब यहाँ पर वो ऐसी सेटिंग करता है कि बॉम्ब ब्लास्ट के बाद ना चाहते हुए भी सभी को सिस्टम को बंद करना पड़ेगा ताकि वो रीस्टोर हो सके और उसे रीस्टोर होने में 45 मिनट्स लगेंगे। तो उनके पास आधे घंटे से भी ज़्यादा होंगे अपनी चोरी को अंजाम देने के लिए। पर यहाँ पर किम और ली का आपस में कुछ दूसरा ही प्लान चल रहा था कि वहाँ पर वो लोग एक दूसरी कार को ले जा कर के चोरी कर लेंगे और सारे पैसे अपने पास ही रख लेंगे। तो ये सारी प्लानिंग जंग जा कर के चो को बता देता है और अब नेक्स्ट सीन में चोरी का दिन आ जाता है। यहाँ पर जंग उसी जगह पे बॉम्ब ब्लास्ट करता है जहाँ पर वो ब्रीफकेस रखा हुआ था। बॉम्ब ब्लास्ट होते ही वहाँ के सारे सिस्टम बंद हो जाते हैं और अब उन्हें रीस्टोर करने के लिए 45 मिनट्स का वक्त लगेगा। अब इसके बाद ये लोग नकली स्वैट की टीम बनकर वहाँ पर अंदर चले जाते हैं और ये लोग उस वॉल्ट के सामने भी पहुँच जाते हैं जहाँ पर अब ली उस वॉल्ट को ओपन करने लगता है और वो थोड़ी ही देर में उसे खोल भी लेता है और यहाँ पर 150 मिलियन डॉलर उनके सामने रखे होते हैं। वो लोग जल्दी से इन पैसों को एक दूसरी वैन में ट्रांसफ़र करने लगते हैं और फिर वो इस वैन को एक बोट के पास लेकर के जाते हैं जहाँ पर ये सारे पैसे बोट के अंदर रखने थे। जब ये लोग दूसरी बार में और पैसे लेने के लिए जाते हैं कि तभी वहाँ पर असली स्वैट की टीम आ जाती है। तो ली उन लोगों को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए जाता है और आगे जाकर के ली अपनी स्वैट टीम की ड्रेस को हटा देता है और अब वो नॉर्मल से कैजुअल ड्रेस में होता है।
पर अब वहाँ पर चो को पता चल गया था कि ली उसको डबल क्रॉस करने वाला है, तो वहाँ पर चो भी आ जाता है और चो ली को गन पॉइंट पर ले लेता है और उसे बताता है कि उसने उसी लड़की को किडनैप कर लिया है क्योंकि ली उस लड़की को पसंद करता है। और अब चो उसे फोर्स करता है और उसे एक कार के अंदर बिठा देता है जहाँ पर एक दूसरा ब्रीफकेस रखा होता है जिसके अंदर भी बॉम्ब होता है। और वो उससे कहता है कि ली को कार ले जा करके कॉप के पास जाना पड़ेगा ताकि कॉप्स इसका पीछा करने लगे। ली के पास कोई चारा नहीं होता है तो वह ऐसे ही करता है। पर यहाँ पर जब वो पुलिस के सामने पहुँचता है तो वो ब्रीफकेस को लेकर के पानी में कूद जाता है, पर ऐसा करने में उसे एक बुलेट भी लग जाती है और अब पानी के अंदर एक ब्लास्ट होता है और इसी के साथ ली की डेथ हो जाती है। ये बात जब जंग को पता चलती है तो वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। ये देख करके किम को गुस्सा आता है और वो उसे मारता है। तो अब जंग यहाँ पर गुस्से में उसे चाकू से जान से ही मार देता है और फिर जंग यहाँ से चो के आदमियों के साथ निकल जाता है। नेक्स्ट सीन में चो अपने सभी लोगों के साथ अपनी जगह पे पहुँचता है और यहाँ पर वो अपने पैसों को देखना चाहता है, पर अब उसे पता चलता है कि वहाँ पर पैसे नहीं सिर्फ कूपन्स होते हैं। और तभी उसे ली का कॉल आता है। ली जिंदा होता है और उसे बोलता है कि उसके पास उसके कूपन्स अब तक तो पहुंच ही गए होंगे। और अब यहाँ से सारा सीन फ्लैशबैक में शिफ्ट हो जाता है और हम देखते हैं कि ली का एक मेंटोर था जिसका नाम होता है मिस्टर ओ। मिस्टर ओ भी एक बहुत ही अच्छे चोर होते हैं और वो चो के साथ काम करते थे, पर वो अपने इस चोरी के काम को छोड़ना चाहते थे तो उन्होंने चो का साथ देना छोड़ दिया और ये सुन करके चो को बुरा लगा और उसने इसी वजह से मिस्टर ओ को मरवा दिया। जब ली को ये पता चलता है तो वो रिवेंज लेने के लिए उसी आर्टिफैक्ट को चोरी करता है और जानबूझकर तोड़ देता है। इसके बाद वो वैसा ही दिखने वाला एक दूसरा आर्टिफैक्ट बनाता है जिसके अंदर वो एक रिकॉर्डर फिट कर देता है। उसे अच्छे से पता था कि इस आर्टिफैक्ट को चो ज़रूर खरीदेगा क्योंकि उसे ऐसी चीज़ों का शौक है। और यहाँ से ही वो चो की सारी बातें सुन रहा था और उसे पहले से ही चो के हर कदम के बारे में पता होता था। उसने शॉप में चोरी भी जानबूझ करके करी थी क्योंकि उसे पता था कि ये शॉप चो की है और इस तरह से चो उसे ज़रूर ढूंढ लेगा। इसी बीच में वो एक ऐसी प्रिंटिंग मशीन की इन्वेंशन कर रहा था जो कि एकदम रियल दिखने वाली नोट को प्रिंट कर सके। पर यहाँ पर एक प्रॉब्लम थी, नोट तो प्रिंट हो रही थी लेकिन वो अल्कोहल को लेकर के वीक थी, मतलब कि जैसे ही उसके ऊपर अल्कोहल पड़ता था सारी इंक हट जाती थी और साथ ही में वो इंक पहले विजिबल नहीं होती थी, पहले ऑक्सीडेशन होता था, मतलब कि जब वो इंक एयर से कांटेक्ट में आती थी तब वो विजिबल होती थी। और अब ली इसी चीज़ को अपनी चोरी में यूज़ करता है। यहाँ पर वो अपने दोस्तों के पास में जाता है और उन्हें वही प्रिंटिंग मशीन दे करके नकली स्वैट टीम बन करके आने के लिए बोलता है। तो मतलब कि वो दूसरी स्वैट टीम जो कि हमने देखी थी वो ली के ही दोस्त होते हैं। जब ली उन्हें डिस्ट्रैक्ट करने के बहाने से गया होता है तभी वो स्वैट टीम वहां पर जा करके असली नोटों के ऊपर प्रिंटिंग शुरू कर देती है और वो असली नोटों के ऊपर नकली प्रिंटिंग कर देती है। तो मतलब कि वो रियल नोट होते हैं जिनके ऊपर कूपन्स की प्रिंटिंग होती है, पर क्योंकि ये प्रिंट शुरू में दिखाई नहीं देता है, इसीलिए जब चो के आदमी उन पैसों को चोरी कर रहे थे तब वो उन्हें बिल्कुल रियल नोट ही दिखते हैं। लेकिन जब तक वो पैसे चो के पास में पहुंचते हैं तब तक ऑक्सीडेशन हो चुका होता है, जिसकी वजह से उसे रियल पैसों के ऊपर कूपन्स की प्रिंटिंग दिखने लगती है। और ली भी वहां पर पुल से जानबूझ करके कूदा होता है और उसे कोई गोली भी नहीं लगती है, क्योंकि जिसने उसके ऊपर शूट किया था वो उसी का ही आदमी होता है। अब प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर चो ये सारी बातें जान करके बोलता है कि वो उस लड़की को मार देगा, तो ली उसे बोलता है कि वो जो चाहे कर सकता है, वो लड़की उसके लिए बिल्कुल भी मैटर नहीं करती है। और अब तभी वहाँ पर चो के पास में पुलिस आ जाती है। असल में यहाँ पर ली ने सारे एविडेंस, वो सारी रिकॉर्डिंग, सब कुछ पुलिस को भेज दिया होता है। और वो होटल रूम में जो उन्हें बहुत सारे प्रूफ भी मिले होते हैं वो सब कुछ भी ली ने ही प्लान किया था, ताकि पुलिस को पता रहे कि यहाँ पर चो एक चोरी करने वाला है। पुलिस के आते ही यहाँ पर चो वहाँ से भागने लगता है और अब जंग जाता है उसे लड़की को बचाने के लिए, क्योंकि जंग भी शुरुआत से ही ली के साथ में ही मिला हुआ था और ली ने ही उसे ऐसा कहा था कि वो ट्रेटर जैसा बिहेव करे ताकि चो को उसके ऊपर विश्वास हो जाए और वो चो की साइड में रह करके ली के लिए काम करेगा। और जंग ने किम को भी नहीं मारा होता है, वहाँ पर उसने नकली चाकू का यूज़ किया था और किम भी जिंदा होता है। यहाँ पर वो उसी लड़की को बचा लेता है और वहाँ से निकल जाता है। चो यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था पर ली अपनी कार से उसे रोक लेता है। ली यहाँ पर बातों में चो का टाइम वेस्ट करता है और तब तक वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है और अब ली वहाँ से निकल जाता है। दूसरी तरफ इसी वक्त में किम जंग के साथ आता है और वो पुलिस का एक मेंबर बन करके आता है, जहाँ पर वो कहता है कि ये कूपन्स बहुत बड़े प्रूफ हैं, तो उसे लेकर के इन सबको पुलिस स्टेशन में जाना पड़ेगा। और ऐसे बोल करके वो कूपन्स को, जो कि रियल में असली पैसे होते हैं, वो उसे ले करके वहाँ से निकल जाते हैं। और अब वो लोग अपने अड्डे पर आ करके उन सभी पैसों के ऊपर अल्कोहल डालते हैं, जिसकी वजह से सारी इंक हट जाती है और उसके नीचे रियल पैसे होते हैं। नेक्स्ट सीन में ली यहाँ पर थोड़े से पैसे उस लड़की को भी भेज देता है ताकि वो अपने एग्जीबिशन के बिजनेस को स्टैब्लिश कर सके। और ये लड़की उसी के मेंटोर मिस्टर ओ की बेटी होती है और ली इसे सच में पसंद करता है। दूसरी तरफ चो यहाँ पर पकड़ा जाता है और पुलिस उसे बोलती है कि वो बहुत ही लंबे वक्त के लिए अंदर चला जाएगा। नेक्स्ट सीन में हम अबू धाबी में उस लड़की को देखते हैं जहाँ पर उसे मिलने के लिए चो भी आता है और यहाँ पर वो दोनों अच्छे से बात कर रहे होते हैं और इसी पर ये मूवी ख़त्म हो जाती है। ऐसा नहीं बताया जाता है कि वो दोनों आगे रिलेशनशिप में आएंगे या फिर नहीं। और अगर आप लोगों ने इटालियन जॉब मूवी देखी होगी तो The Technician की स्टोरी इटालियन जॉब से काफ़ी हद तक मैच करती है। तो अगर आपको हमारा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.